गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे POTENTIOMETRIC TITRATION। तो आपके सिलेबस का सबसे लास्ट टॉपिक है POTENTIOMETRIC TITRATION। तो POTENTIOMETRIC TITRATION बेसिकली इसका यूज़ थ्योरी में तो कम होता है, और थ्योरी तो बेसिकली हमने पढ़नी पड़ेगी क्योंकि इस सेमेस्टर में है, पर इसका मेन यूज प्रैक्टिकल ज़्यादा यूज़ होता है इसका, क्योंकि जो आप एमएससी में यदि जाओगे और स्पेशली फिजिकल केमिस्ट्री यदि आप लेते हो, आगे परस्यू करते हो, तो उसमें सारे एक्सपेरिमेंट बेसिकली POTENTIOMETRIC TITRATION के ही होंगे, मतलब बहुत सारे एक्सपेरिमेंट POTENTIOMETRIC TITRATION के होंगे। तो अब हम डिस्कस करेंगे POTENTIOMETRIC TITRATION। तो सबसे पहले हमें इसका प्रिंसिपल पता होना चाहिए, किस प्रिंसिपल पे बेस है। तो जो POTENTIOMETRIC TITRATION है, इसमें जो हम कंसंट्रेशन जैसे जैसे इंक्रीज करेंगे या डिक्रीज करेंगे, उसके हिसाब से जो आपकी पीएच होगी वो चेंज होगी, और जो पीएच होगी, पीएच की वजह से आपका पोटेंशियल चेंज होगा। किस फॉर्मूले से? जो आपका ये वाला फॉर्मूला होता है, हर के लिए वैसे अलग-अलग है, ये मैं एक वैसे जनरल बता रहा हूँ कि ये जो E equal to E naught minus zero point zero five nine one log H positive और माइनस लॉग एच पॉजिटिव क्या हो जाएगा आपका पीएच। तो ई का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, E equal to E naught plus zero point zero five one P H। ठीक है, ये एसिड बेस्ड टाइट्रेशन में ईएमएफ निकालने का फॉर्मूला है। तो यहाँ पे जैसे जैसे आप पीएच चेंज करोगे तो आपका क्या होगा, ईएमएफ भी चेंज होगा। ठीक है, तो बेसिकली हमने कंसंट्रेशन को चेंज करना है, कंसंट्रेशन की वजह से आपकी पीएच चेंज होगी और पीएच की वजह से आपकी क्या चेंज होगी, आपकी, अ, chemical sorry potential EMF of the cell. ठीक है, ये बेसिकली इसका प्रो-, अ, प्रिंसिपल है। In the POTENTIOMETRIC TITRATION, the end point of the reaction is detected by measuring the change in electrochemical potential of a suitable electrode called indicator electrode. अब जो इसको सेटअप कैसे करते हैं, तो इसमें दो टाइप की इलेक्ट्रोड लेते हैं। जैसे मैं सबसे पहले आपको एक एसिड बेस का एग्जांपल दे देता हूं, तो आप अच्छे से समझ पाओगे कि मतलब POTENTIOMETRIC TITRATION करते क्या है। ठीक है, इसमें सबसे पहले दो टाइप की इलेक्ट्रोड लेते हैं। ठीक है, जैसे हमने एक राइट हैंड साइड में कैलोमल इलेक्ट्रोड ले ली और एक लेफ्ट हैंड साइड में हमने हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड ले ली। इसमें वैसे तो हमने बता दिया ये कैलोमल इलेक्ट्रोड है, ये, ये आपकी हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है। तो यदि जनरल बात करें तो POTENTIOMETRIC TITRATION में दो टाइप की इलेक्ट्रोड लेंगे, एक आपकी इंडिकेटर इलेक्ट्रोड होगी और एक आपकी रेफरेंस इलेक्ट्रोड होगी। तो रेफरेंस इलेक्ट्रोड बेसिकली हम कैलोमल इलेक्ट्रोड को लेते हैं, हर जगह लगभग कैलोमल इलेक्ट्रोड ही रेफरेंस इलेक्ट्रोड होगी आपकी। ठीक है, और इस साइड जो लेफ्ट हैंड साइड है हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड भी ले सकते हैं, क्विन हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड भी ले सकते हैं, ग्लास इलेक्ट्रोड। जो आपकी इंडिकेटर इलेक्ट्रोड होगी उसमें हम कोई सी भी इलेक्ट्रोड ले सकते हैं। जैसे मैंने बता दिया हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड या फिर क्विन हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड या फिर आपकी ग्लास इलेक्ट्रोड, ठीक है। अब उसमें क्या करेंगे, राइट हैंड साइड में आपने कैलोमल इलेक्ट्रोड लगा दी, लेफ्ट हैंड साइड में आपने हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड लगा ली, उसको एक सॉल्ट ब्रिज से कनेक्ट कर दिया और ऊपर ये पोटेंशियोमीटर, ये सेल तो आप सिंपली सेटअप करते आ रहे हो इस पूरे चैप्टर में, ठीक है। राइट हैंड साइड में हम कैलोमल इलेक्ट्रोड सेटअप कर देंगे, लेफ्ट हैंड साइड में हम हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड सेटअप कर देंगे, ठीक है। ये दो बड़े बीकर ले लिए, ठीक है। अब क्या करेंगे, एक हम स्टैंड लगाएँगे, ठीक है। स्टैंड आपने लैब में देखा होगा, उसमें एक क्लैंप लगाएँगे, क्लैंप में हम एक ब्यूरेट लगाएँगे, ब्यूरेट, ठीक है। अब ब्यूरेट में मान लो हम एसिड बेस्ड टाइट्रेशन कर रहे हैं, ठीक है, तो नीचे हम एसिड का सॉल्यूशन ले लेंगे, ठीक है। इस वाले बीकर में हम एसिड का सॉल्यूशन ले लेंगे और ऊपर जो ब्यूरेट में है एक एसिड बेस्ड टाइट्रेशन है ये, तो एसिड तो हमने नीचे ले लिया और ऊपर क्या ले लिया हमने, बेस ले लिया, ठीक है। ये इसमें एन ओ एच बेस ले लेंगे, ठीक है। अब धीरे धीरे ये खोलेंगे इसको तो ड्रॉप ड्रॉप नीचे गिरती जाएगी, ठीक है। तो जैसे ही ड्रॉप नीचे गिरेगी आपकी, तो यहाँ पे कंसंट्रेशन चेंज होगी, जो एच पॉजिटिव आयंस होंगे वो जो ऊपर से N A O H negative आ रहे हैं तो एच पॉजिटिव को डिसोसिएट करेंगे, ठीक है। तो ये एसिड में जो एच पॉजिटिव होंगे वो न्यूट्रलाइज होते रहेंगे धीरे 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 धीरे, ठीक है। तो उसकी वजह से पीएच भी चेंज होगी आपकी, पीएच बेसिकली इंक्रीज ही करेगी, क्यों? क्योंकि एच पॉजिटिव आयंस खत्म हो रहे हैं तो आपका एसिडिक कैरेक्टर भी धीरे धीरे कम होता जा रहा है, ठीक है। एक पॉइंट ऐसा आएगा जब ये पूरा जो एसिड होगा वो आपका न्यूट्रलाइज हो जाएगा, ठीक है। उस टाइम पे हमें एक शार्प पीक मिलेगी, जो पीएच होगी वो एकदम से इंक्रीज करेगी, एकदम से, ठीक है। उसके बाद फिर ग्रेजुअली धीरे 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 जब पूरा न्यूट्रलाइज हो जाएगा तो धीरे धीरे इंक्रीज करेगी, ठीक है। तो ये था आपका सेटअप पोटेंशियोमेट्रिक टाइट्रेशन का। यदि हमें टाइम मिला तो मैं लैब में जाके दिखाऊँगा कि पोटेंशियोमेट्रिक टाइट्रेशन होती क्या है, ठीक है। अभी बेसिकली आप सिंपली समझो थ्योरी के हिसाब से, प्रैक्टिकल आप बाद में देखना, ठीक है। अब यहाँ पे आपकी तीन टाइप की पोटेंशियोमेट्रिक टाइट्रेशन होती है। सबसे पहले होती है एसिड बेस्ड टाइट्रेशन, उसके बाद होती है रिडॉक्स टाइट्रेशन, उसके बाद होती है प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन। तो सबसे पहले देखेंगे हम एसिड बेस्ड टाइट्रेशन क्या होती है। एसिड बेस्ड टाइट्रेशन में हम क्या लेंगे, इसमें भी हम दो टाइप की इलेक्ट्रोड लेंगे, एक तो इंडिकेटर इलेक्ट्रोड और एक आपकी रेफरेंस इलेक्ट्रोड, ठीक है। तो इंडिकेटर इलेक्ट्रोड में कोई सी भी इलेक्ट्रोड ले सकते हो, hydrogen electrode, quinhydrogen electrode, glass electrode, ठीक है। और जो रेफरेंस इलेक्ट्रोड होगी वो बेसिकली आपकी कैलोमल इलेक्ट्रोड होगी, ठीक है। अभी एसिड बेस्ड टाइट्रेशन है, एक हमें एसिड लेना पड़ेगा और एक हमें बेस लेना पड़ेगा, ठीक है। तो एच सी एल हम एसिड ले लेते हैं मान लो, और एन ए एच हम बेस ले लेते हैं, ठीक है। आप चाहो तो कोई सा भी एसिड और बेस ले सकते हो, ठीक है।
उसके बाद क्या करेंगे हम, ये जो सेल सेटअप करेंगे, अभी आपको बताया था क्या करेंगे, राइट हैंड साइड में कैलोमल इलेक्ट्रोड सेटअप करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड में आपकी हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड या फिर क्वीन हाइड्रो क्विनहाइड्रिन इलेक्ट्रोड या ग्लास इलेक्ट्रोड, उसको एक साल्ट ब्रिज से कनेक्ट कर देंगे, ऊपर से ये कनेक्ट कर देंगे वायर के थ्रू। लेफ्ट हैंड साइड में स्टैंड लगाएँगे, उस पर एक क्लैंप लगाएँगे, क्लैंप में हम ब्यूरेट लगा देंगे, ब्यूरेट में हम NaOH डाल देंगे, ठीक है, और नीचे हम HCl डाल देंगे, HCl acid, कोई भी एसिड जो आप लेना चाहो, ठीक है। और फिर धीरे धीरे रन कराएँगे, रन कराने के बाद क्या होगा, ऊपर से जब NaOH नीचे आएगा तो कंसंट्रेशन चेंज होगी, H positive ion neutralise होते जाएँगे, आपकी एसिड की पीएच इंक्रीज होती जाएगी, ठीक है, सॉल्यूशन की पीएच इंक्रीज होती जाएगी, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ईएमएफ कैसे देंगे, ईएमएफ का फॉर्मूला अभी आपने पढ़ा था, वो जब लास्ट क्लास हुई थी उसमें, तो E is equal to E naught minus zero point zero five one log H positive at two ninety eight kelvin. अब यहाँ पे माइनस लॉग एच पॉजिटिव क्या होगा आपका पीएच, ठीक है। तो ई क्या हो जाएगा, E naught plus zero point zero five one P H, ठीक है। अब जैसे जैसे हम मान लो पांच पांच ड्रॉप डालते जा रहे हैं नीचे से, और यहाँ पे एसिड डिसोसिएट होता जा रहा है, ठीक है। तो अब हम एक ग्राफ प्लॉट करेंगे, ठीक है, किसके बीच में, एक तो हम करेंगे जो ईएमएफ हमारी आएगी इस फॉर्मूले से, पीएच चेंज होती जाएगी, ठीक है। पीएच चेंज होने से हम ईएमएफ निकाल लेंगे सिंपली पीएच को फॉर्मूले को पुट करके। ई नोट की वैल्यू तो हमें पता ही होगी क्या है। उसके बाद हम EMF of the EMF in volt, EMF के वर्सेस और जो हम volume of NaOH drop wise डाल रहे हैं उसके वर्सेस एक ग्राफ प्लॉट करेंगे, ठीक है। तो ग्राफ इस टाइप का आएगा, जस्ट लाइक इस टाइप का। जब हम HCl और NaOH specifically बता रहा हूं, स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का ग्राफ ड्रॉ करेंगे, HCl आपका स्ट्रॉन्ग एसिड है और NaOH आपका स्ट्रॉन्ग बेस है, तो आपका ग्राफ इस टाइप का आएगा, ठीक है। और ये स्टीप लाइन कहां पे आ रही है, जब आपका एसिड पूरा न्यूट्रलाइज हो रहा है तो एकदम से इंक्रीज होगी पीएच, ठीक है। तो यहाँ पे एकदम से इंक्रीज हुआ और ये आपका हो जाएगा इक्विवेलेंस पॉइंट, और ये जो स्टीप आई है ये आपका एंड पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। कई बार ऐसा होता है कि ये जो पीक है, जब हम वीक एसिड और वीक बेस का एग्जांपल लेंगे तो हम इसको डिटेक्ट नहीं कर सकते अच्छे से, तो हम एक और ग्राफ बनाएंगे, delta E versus delta V का ग्राफ बनाएंगे और वॉल्यूम ऑफ the NaOH का ग्राफ बनाएंगे, मतलब इसके फर्स्ट डेरिवेटिव का ग्राफ बनाएंगे। ये तो सिंपली ईएमएफ का ग्राफ था, अब हम इसका फर्स्ट डेरिवेटिव का ग्राफ बनाएंगे तो हमारा ग्राफ इस टाइप का आ जाएगा, और ये आपका जो ये आया पॉइंट, ये आपका एंड पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। Thank you.
अब इसके बाद आती है आपकी रिडॉक्स टाइट्रेशन। जैसे हमने अभी ये वाली टाइट्रेशन की है वैसे ही आपकी रिडॉक्स टाइट्रेशन है। इसमें बस थोड़ा सा अंतर क्या है कि जो हमने लेफ्ट हैंड साइड ले ली वो तो हमने कैलोमल इलेक्ट्रोड ले ली, और जो ये आपकी इंडिकेटर इलेक्ट्रोड है ये वाली इलेक्ट्रोड है एन इनर्ट मेटल, जैसे प्लेटिनम है, ये आपकी इलेक्ट्रोड है, इसमें प्लेटिनम, ये जो प्लेटिनम जो ये प्लेटिनम है इनर्ट मेटल है, ये डिप्ट करा गया है एक ऐसे सॉल्यूशन में, in the solution containing oxidise and reduce form of same substance, ठीक है। और राइट हैंड साइड में हमने एक वही सिंपली स्टैंड लगाया, क्लैंप लगाई, और उसमें किसका सॉल्यूशन है, सी ई फोर पॉजिटिव आयंस का सॉल्यूशन है, ठीक है। और ये है F E two positive ions का सॉल्यूशन, ठीक है। तो इसमें हम क्या होगा कि इसमें जो होगा रिडॉक्स रिएक्शन होगी, क्या होगी, जो आपका एफ ई टू पॉजिटिव और plus C E four positive आपने लिया है वो एफ ई तो एफ ई थ्री पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएगा और C E four positive C E three positive में, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली ऑक्सीडेशन भी हो रहा है और आपका रिडक्शन भी हो रहा है, तो ये एक रिडॉक्स रिएक्शन की तरह काम करेगी, ठीक है। अब सिंपली इसका जैसे हमने वैसे लास्ट एक्सपेरिमेंट में किया था, simply C E four positive ions को ड्रॉप वाइज इसमें गिराएँगे, ठीक है। उसके बाद आपकी ई एम एफ मेजर करेंगे, ठीक है। तो जब हम अब जो आपकी ई एम एफ आएगी वो इस फॉर्मूले से आएगी, ठीक है। या तो ये वाला फॉर्मूला लिख दो या ये वाला फॉर्मूला लिख दो, जो सा आप लिखना चाहो उससे आपकी ई एम एफ आ जाएगी, ठीक है। और फिर सिंपली वैसे ही अपनी आपका क्या कहते हैं ग्राफ ड्रॉ करेंगे, volume of C four positive C E four positive के बीच में और E M F of the cell के बीच में, ठीक है। और वहाँ से आपका इक्विवेलेंस पॉइंट आ जाएगा और यही आपका एंड पॉइंट होगा, ये आपका एंड पॉइंट होगा, ठीक है। ये आपका इक्विवेलेंस पॉइंट और ये आपका पूरा जो स्ट्रिप आ रही है ये एंड पॉइंट, ठीक है। जो आपकी लास्ट टाइट्रेशन है पोटेंशियोमेट्रिक टाइट्रेशन का जो टाइप है वो है प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन। इसमें जो नाम से ही पता चल रहा है कि प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन, इसका मतलब जो रिएक्शन होगी उसमें आपका प्रेसिपिटेट बनेगा। जैसे आपकी A G C L, A G N O three, sorry A G N O three की रिएक्शन होगी के सी एल के साथ, तो आपका क्या बनेगा ए जी सी एल और प्लस के एन ओ थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे ए जी सी एल है उसका प्रेसिपिटेट बन जाएगा, ठीक है। तो अब हम इसकी सेटअप देखते हैं कैसे होगा। सेटअप तो वही सेम होगा, लेफ्ट हैंड साइड आपकी कैलोमल इलेक्ट्रोड होगी और राइट हैंड साइड ये आपकी रेफरेंस इलेक्ट्रोड होगी और ये आपकी इंडिकेटर इलेक्ट्रोड होगी, ठीक है। तो <clears throat> और सबसे राइट हैंड साइड में वो स्टैंड लगा के, क्लैंप लगा के इसमें ब्यूरेट में के सी एल का सॉल्यूशन डालेंगे। यहाँ पे N A N O three का, N H four N O three का सॉल्यूशन डलेगा, यहाँ पे A G N O three का सॉल्यूशन डलेगा, ठीक है। फिर वही सेम यहाँ पे ड्रॉप वाइज डालेंगे के सी एल का सॉल्यूशन। जब के सी एल का solution A G N O three में जाएगा तो ए जी सी एल का प्रेसिपिटेट बन जाएगा, ठीक है। तो इसकी जो, अ, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल दिया जाएगा वो नर्नस्ट इक्वेशन से कैसे दिया जाएगा। सबसे पहले तो जो आपकी इंडिकेटर इलेक्ट्रोड है उसकी रिएक्शन देखेंगे। इंडिकेटर इलेक्ट्रोड पे क्या होगा, एजी जो पॉजिटिव है वो इलेक्ट्रॉन लेके एजी में कन्वर्ट हो जाएगी इन इक्विलिब्रियम विद एजी। तो नर्नस्ट इक्वेशन से इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल लिखेंगे तो उसकी वैल्यू आएगी ये E cell is equal to E naught cell plus zero point five nine one zero log A G positive. अब जो इस इक्वेशन से दिख रहा है, इस इक्वेशन से हम देख सकते हैं कि जो ये E M F of the cell है वो डायरेक्टली वेरिएशन करेगा कंसंट्रेशन ऑफ the एजी के साथ, ठीक है। तो ऐसे ही हम धीरे धीरे यहाँ से तो केसीएल डालते रहेंगे, ठीक है। फिर एक हम ग्राफ ड्रॉ करेंगे E M F of the cell और वॉल्यूम ऑफ the KCL added. जब स्टार्टिंग में कोई भी केसीएल एडिट नहीं किया, केसीएल ऐड नहीं किया था तो आपकी जो आपका एजी की जो कंसंट्रेशन थी वो तो बहुत आई थी, ठीक है, क्योंकि प्रेसिपिटेट तो आपका बना ही नहीं था। जब हम केसीएल डालेंगे तभी तो प्रेसिपिटेट बनेगा ना। तो स्टार्टिंग में एजी की पॉजिटिव की वैल्यू मतलब कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा थी, तो ये वैल्यू जो ईएमएफ की वैल्यू है वो भी हाई आएगी। फिर धीरे धीरे जैसे हम केसीएल उसमें डालते जाएँगे सॉल्यूशन में तो वहाँ पे एजीसीएल का प्रेसिपिटेट बनता जाएगा, तो एजी पॉजिटिव गायब होता जाएगा धीरे धीरे, तो उसका ईएमएफ भी धीरे धीरे कम होता जाएगा, तो ये स्लाइट चेंज होगा। फिर जब एंड पॉइंट आएगा, एंड पॉइंट पे बहुत ज़्यादा मतलब चेंज होगा ईएमएफ का, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिक्रीज होगी एकदम से एंड पॉइंट के आसपास। वो क्यों होगा? क्योंकि जो एंड पॉइंट पे आएगा, एंड पॉइंट पे जो एजी की कंसंट्रेशन होगी वो बहुत कम होगी, ठीक है। और वो क्यों होगी? Because of the less solubility या slight solubility of the AgCl, ठीक है। और जो चेंज होगा, क्योंकि यहाँ पे जो एंड पॉइंट आएगा यहाँ पे चेंज आपका मैक्सिमम चेंज आएगा, ठीक है। अब हम धीरे धीरे यदि और केसीएल डालते जाएँगे, ठीक है, तो और केसीएल डालने पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा अब सॉल्यूशन पे, क्योंकि सोल्यूबिलिटी तो कम है, ठीक है। तो एजी पॉजिटिव के आयंस पे अब कोई फर्क नहीं पड़ेगा बिल्कुल भी, और जो आपकी ईएमएफ होगी वो रिमेन अनचेंज होगी। अब ग्राफ ऐसे ऐसे चला जाएगा सीधे से, ठीक है। ये थी आपकी लास्ट प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन। अब इसके एडवांटेज देख लेते हैं कि भाई जो POTENTIOMETRIC TITRATION है उसके एडवांटेज क्या क्या है बाकी सारी टाइट्रेशन किसके ऊपर जो नॉर्मल टाइट्रेशन करते हैं। इसके बाद आपकी आएगी कंडक्टोमेट्रिक टाइट्रेशन, बहुत सारी टाइट्रेशन होती है, उन पे एडवांटेज क्या है। सबसे पहला एडवांटेज तो यही है कि इसको किसी भी इंटरनल इंडिकेटर की जरूरत नहीं पड़ती। जैसे हम इंडिकेटर डालते हैं किसी को भी एंड पॉइंट देखने के लिए, जो जब उसमें कलर चेंज होता है तो वो वाले इंडिकेटर की ज़रूरत हमें बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। जैसे हम फिनोप्थिलीन डालते हैं जब हम NaOH और HCl की टाइट्रेशन करते हैं, तो जब लास्ट एंड पॉइंट पे आपका कौन सा पिंक कलर आता है, तो इस टाइप के इंडिकेटर, इंटरनल इंडिकेटर डालने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं होती POTENTIOMETRIC TITRATION में। हमने कहीं पे भी यहाँ पे इंटरनल इंडिकेटर डाला ही नहीं, ठीक है। सेकंड जो है इसका फायदा है वो क्या है, जो एसिड बेस्ड टाइट्रेशन में है, ठीक है, तो कई बार पीएच के हिसाब से हमें इंडिकेटर सेलेक्ट करना पड़ता है, वो इसमें रिक्वायर्ड नहीं है। यहाँ पे किसी भी पीएच की रेंज के लिए कोई अलग-अलग इंडिकेटर नहीं चाहिएगा, एक ही इंडिकेटर इलेक्ट्रोड डालेंगे, उसी से हम किसी भी पीएच की वैल्यू मतलब किसी भी पीएच पे एसिड बेस्ड टाइट्रेशन कर सकते हैं। नंबर थर्ड जो सबसे मेन इसका फ़ायदा है, जैसे हम यहाँ पे जो मोस्टली टाइट्रेशन होती है वो वन जो जैसे आपकी एच सी एल की टाइट्रेशन हो गई, ठीक है, एच सी एल क्या है, मोनोबेसिक है क्योंकि उसमें एक एच पॉजिटिव निकलेगा तो उसकी टाइट्रेशन कर सकते हैं। पर POTENTIOMETRIC TITRATION में हम मोनोबेसिक, पॉलीबेस, पॉलीबेसिक एसिड सबकी टाइट्रेशन कर सकते हैं। जैसे आपका H three P O four जी जहाँ पे थ्री एच पॉजिटिव निकलेगा, या फिर H two S O four जहाँ पे दो एच पॉजिटिव निकलेगा, मतलब पॉलीबेसिक जहाँ पे होगा जितने भी एच पॉजिटिव आयंस निकल सकते हैं उन सब की टाइट्रेशन कर सकते हैं। और जो लास्ट इसका फ़ायदा है वो है ये कि जब हम एक ही टाइट्रेशन मिक्सचर में कोई भी जो सेवरल कंपोनेंट्स है उनको टाइट्रेट कर सकते हैं। जैसे C L negative, B R negative, I negative है, यदि उनको एक साथ ए जी एन ओ थ्री के साथ टाइट्रेट करेंगे तो हमारे पास एक्यूरेट रीडिंग आएगी। कई बार क्या होता है कि जो आयंस होते हैं, मान लो अलग-अलग कंपोनेंट्स, सेवरल, सेवरल कंपोनेंट्स ले लिए तो टाइट्रेशन में इंटरफेयर करते हैं, मतलब जो हमारी रीडिंग आनी चाहिए उसको चेंज कर देते हैं। पर POTENTIOMETRIC TITRATION में ऐसा नहीं होता, यदि सेवरल कंपोनेंट्स भी आ गए एक साथ तो उनको भी टाइट्रेट कर देगा। ठीक है, thank you.